हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों को Iconic Tecno का processor part थ्री में स्वागत है। मैं processor part वन और पार्ट टू ये दो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप सभी लोग जाके उसको चेक कर सकते हैं। और एक है, और एक वीडियो है जो कि processor के ऊपर ही है, वो पार्ट वन का एक अंश है। मतलब पार्ट वन जो वीडियो है वहाँ पे मैंने बताया processor क्या होता है और इसका काम क्या होता है। तो इस processor का जो काम है, मतलब वो क्या work करता है, उसके, उसको और भी ज़्यादा आसानी से समझने के लिए मैंने processor part 1.2 लेकर आया हूँ, जहाँ पे मैंने उसको और भी डिस्कस किया है, जिसकी वजह से आप लोग उसको और भी आसानी से समझ पाए। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सब लोग जाके उसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Processor part three. Processor part one में मैंने बताया processor क्या होता है, इसका काम क्या होता है और इसका जो क्लॉक स्पीड है गीगा हर्ट्ज वो क्या होता है। अब आता है processor part टू, जिसमें मैंने बताया है processor का कोर क्या होता है। तो आखिर लास्ट पार्ट जो है पार्ट थ्री वो आ चुका है और इस पार्ट में मैं बताऊंगा इसका कैच मेमोरी क्या होता है और FSB क्या होता है। तो आप सभी लोग कैच मेमोरी को सुने ही होंगे, थोड़ा-थोड़ा जानते ही हैं, लेकिन FSB बहुत ही नया वर्ड है, इसको ज़्यादा लोग नहीं जानते। तो वीडियो को आगे बढ़ते हैं और इन दोनों चीज़ों को जानते हैं। Question number one, cache memory क्या होता है? तो computer में जो बड़ा मेमोरी होता है वो हार्ड डिस्क में ही रहता है, जहाँ पे वन टी बी, आजकल तो two T B, ten T B का भी आ चुका है हार्ड डिस्क। और इससे शॉर्ट मेमोरी है रैम, जिसमें आप लोगों को चार जी बी, सोलह जी बी, बत्तीस जी बी ऐसा रैम आ चुका है। processor बहुत सारा data रैम और हार्ड डिस्क में वो ट्रांसफ़र करता है, तो इस ट्रांसफ़र में उसको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इसके लिए processor उस टाइम को घटाने के लिए तो processor कुछ ऐसा फाइल बनाता है जो कि बहुत जल्दी ट्रांसफ़र हो जाए और वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो। उसी फाइल्स को हम लोग कैच मेमोरी व कैच मेमोरी बोलते हैं। तो जो processor का कैच मेमोरी का जो स्पेस होता है वो ज़्यादा होगा उस processor बहुत ही अच्छा होगा। तो कैच मेमोरी का जो स्पेस होता है वो दो एम बी होता है, चार एम बी होता है, छः एम बी होता है और आठ एम बी भी होता है, इससे भी ज़्यादा होता है। तो जिस processor का जितना ज़्यादा कैच मेमोरी होगा उसका स्पीड उतना अच्छा रहेगा। आप लोग आपका डेस्कटॉप या फिर मोबाइल में जाके चेक कीजिए आपका processor का कैच मेमोरी कितना है। अगर वो बहुत ही ज़्यादा है तो आपका processor बहुत ही तगड़ा processor है। इस बार आता है processor पार्ट थ्री का आखिरी क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन का ऊपर डिस्कस करने के पहले आप इस चैनल को Subscribe कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरा चैनल में जो जो नया और इंटरेस्टिंग वीडियो आएगा वो सब आप लोग देख सके। सबसे पहले दूसरे नंबर क्वेश्चन पे जाते हैं तो दूसरे क्वेश्चन आता है FSB क्या होता है। तो FSB का जो जो मीनिंग आता है वो है फ्रंट स्लाइड बस। आपका computer में processor, रैम ये दोनों आपस में बहुत ज़्यादा कनेक्शन रखते हैं क्योंकि data ट्रांसफ़र का जो सवाल उठता है उसके लिए वो दोनों के अंदर कनेक्शन रखता है। इस कनेक्शन में तो data जितना जल्दी ट्रांसफ़र होगा उसको हम लोग FSB कहते हैं। FSB जितना ज़्यादा होगा उतना कम समय में रैम, मदरबोर्ड और हार्ड डिस्क, जीपीयू इस सबसे processor जल्दी कनेक्शन जोड़ पाएगा। इसके वजह से आपका computer बहुत ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा, मतलब बहुत स्पीड में वो work करने लगेगा। और अगर आपका FSB ज़्यादा होगा तो आप उसमें बहुत ज़्यादा support दे सकते हैं, मतलब thirty two G B, sixty four G B, twelve G B ये सब रैम को आप वहाँ पे लगा सकते हैं अगर आपका FSB ज़्यादा होगा तो। और एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि FSB लगाने के समय मतलब उस processor का जितना FSB है उसी FSB आपके मदरबोर्ड में भी होना चाहिए, क्योंकि processor में देखा जाएगा FSB जितना है मदरबोर्ड में उससे कम है तो वो support नहीं कर पाएगा। और अगर आपका मदरबोर्ड का FSB ज़्यादा है, processor का FSB कम है तो भी चलेगा, लेकिन processor का FSB ज़्यादा है और मदरबोर्ड का FSB कम है वो नहीं चलेगा। और अभी का समय में जो processor आ रहा है उसमें FSB नहीं यूज़ किया जा रहा है, उसमें क्यूपीआई यूज़ किया जा रहा है। तो ये क्यूपीआई का जो काम है वो मतलब 90% FSB की तरह ही है, कुछ थोड़ा चेंज किया है डेवलपमेंट के तहत। तो ये था हमारा आज का processor का एपिसोड थ्री। इसको अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कर दीजिएगा और comment सेक्शन में आप आपका comment डाल के जाएंगे। और इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं लाना चाहता हूँ रैम, स्टोरेज इस सब के ऊपर, तो आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पे comment दीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बनाऊंगा। अगर जिस comment ज़्यादा लाइक पड़ेगा और जिस comment ज़्यादा अच्छा होगा, मतलब ज़्यादा आएगा, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।